हे गाइस गुड मॉर्निंग आज है 15 ऑफ जून 2024 दो बजे हो गई है मेरी सुबह। अब सबके मन में आएगा कि रात को सोई कितने बजे थी। लास्ट व्लॉग मैंने यहीं पे एंड किया था, पूरा दिखा के लास्ट डे का रूटीन और आज का सुबह का उठने वाला रूटीन तो उसको आप देख सकते हैं। आज भगवान जी का नाम लेके टारगेट लिया है 9 आवर्स की स्टडी का। सबसे पहला जो स्टडी सेशन रहेगा वो नहा धो के फ्रेश होके सुबह के 3 बजे से स्टार्ट हो जाएगा। 2 आवर्स का स्टडी सेशन रहेगा। उसके बाद हम 9 ए एम पे स्टार्ट करेंगे मॉर्निंग लाइव, जिसमें मैं आती हूँ और आप सबका ढेर सारा प्यार भी मिलता है कि आप सब मेरे साथ उस टाइम पे स्टडी कर पाते हैं। और आफ्टरनून में फिर 2 पी एम पे स्टडी स्टार्ट होएगा और इवनिंग पे फिर 5 पी एम पे। इस तरीके से 3 आवर्स, 2 आवर्स, 2 आवर्स ऐसे करके हम 9 आवर्स का स्टडी करेंगे। तो आप में से बहुत सारे कमेंट आते हैं कि लाइव स्टडी किस टाइम होता है, तो आजकल जो है पूरा मैं स्केड्यूल डाल देती हूँ लाइव स्टडी का, जिसमें हम सब ग्रुप में मिलकर स्टडी करते हैं और एक बिल्कुल ऐसा माहौल बनता है कि जैसे हम लाइव किसी लाइब्रेरी में मिलके बैठ के ग्रुप स्टडी कर रहे हों। तो मैं यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट पे ही उसको पोस्ट कर देती हूँ पूरे टाइम को, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। किसी ने कमेंट किया था कि माशाअल्लाह आपके साथ तो सबका पढ़ाई करने का मन करता है, लव you ma'am, आपने तो हमारी लाइफ चेंज कर दी। तो थैंक यू सो मच। जो भी हाउस वाइफ हैं जो मेरे साथ स्टडी करते हैं उनको सही में एक मतलब मेरे को सही में उनसे एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलता है। और जो फाइव फाइव मिनट्स के ब्रेक होते हैं उसमें कहीं ना कहीं माइंड फ्रेश हो जाता है, एक दूसरे की बातें सुन के मोटिवेशन भी मिलता है कहीं ना कहीं। इनफैक्ट किसी ने तो बोला था कि मैम आपके व्लॉग में ना कभी कभी रोना भी आ जाता है कि सब लोग कितना कितना स्ट्रगल करके अपनी पढ़ाई करते हैं। जी हाँ, यही सच है, स्ट्रगल हर किसी की लाइफ में है, लेकिन वो किसी को दिखाई देता नहीं है। अपना स्ट्रगल सबसे ज़्यादा लगता है हर किसी को, लेकिन जिस किसी का भी पढ़ने का मन है तो उम्र अभी भी बाकी है, आप लोग पढ़ाई कर सकते हैं, अपने सपने के लिए जी सकते हैं। हाउस वाइफ भी एक एस्पिरेंट वाली लाइफ जी सकती है अगर वो चाहे तो। उस टाइम पे उसको थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपनी हाउस वाइफ वाली कम करनी होगी, कहीं से टाइम चुराना होगा। जी हाँ, टाइम चुराए बिना काम नहीं चलेगा। अगर आप ये सोचो कि 100% आप हाउस वाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाते रहें और आप किसी एग्जाम के लिए पढ़ाई भी करते रहें तो ये कहीं ना कहीं पॉसिबल नहीं हो पाएगा। और एक और चीज़ जो आपको करनी पड़ेगी, फ्री होते ही जो भी व्हाट्सएप और फेसबुक या फिर यूट्यूब के शॉर्ट्स ये जो आप देखते हो, ये आपको देखने बिल्कुल बंद करने पड़ेंगे। कैसे बंद होंगे? बहुत ही ईजी तरीका है। जब भी रात को सोने जाओ, जो भी आपकी ऐप है, सेटिंग्स में एक ऑप्शन आता है ना ऐप का, जब भी आप जिस किसी ऐप को ओपन करोगे जिस पे आप टाइम ज़्यादा अपना गंवा देते हो, उस उस ऐप में स्क्रीन टाइम एक चीज़ है, उस स्क्रीन टाइम को जब आप देखोगे आपको रात को सोते हुए ये पता लगेगा कि दिन भर में जो भी आपको फ्री टाइम मिला था आपने कितना टाइम व्हाट्सएप पे लगाया, कितना फेसबुक पे, कितना यूट्यूब पे। फिर आपको एक मन में रिग्रेट फील होगा कि यार मेरे को दिन में इतना घंटे तो मिले थे, मैंने इस टाइम पे क्यों सोशल मीडिया पे टाइम वेस्ट किया और मैं उस टाइम पे पढ़ाई कर सकती थी। तो हर एक हाउसवाइफ अपना काम करते हुए पढ़ाई कर सकती है, लेकिन उसके लिए उसको सोशल मीडिया पे फालतू का टाइम वेस्ट करने से बचना होगा। और यहाँ पे पढ़ाई का 2 आवर्स का स्लॉट कंप्लीट करके मैं निकल गई हूँ मॉर्निंग वॉक के लिए। यहाँ पे मैं मोस्टली अल्टरनेट डेज़ पे आती हूँ, कभी-कभी मैं किसी पार्क में चली जाती हूँ जहाँ पे इक्विपमेंट लगे होते हैं एक्सरसाइज वाले और कभी कभी मैं ऐसे यहाँ पे वॉकिंग के लिए आ जाती हूँ। आज मैं यहाँ पे करूँगी भांगड़ा, क्योंकि यहाँ पे ना सुबह सुबह बहुत सारे मिलके लोग लाइक फीमेल्स, मेल्स और बच्चे यहाँ पे भांगड़ा करते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, बस मेन एक ही इनका रहता है कि जो भी आजकल की जनरेशन फ़ोन में लगी हुई है वो फ़ोन से थोड़ी दूरी बनाए। और यहाँ पे मैं सबसे मिली थी, मैंने भांगड़ा किया था, मुझे बहुत अच्छा लगा था। कभी कभी ना अलग अलग चीज़ें करते रहने से ना मतलब एक अच्छा वो लगता रहता है कि हम कुछ नया कर रहे हैं। लाइक कभी मैं योगा करती हूँ, कभी मैं एक्सरसाइज कर लेती हूँ, कभी मैं यहाँ पे आके भांगड़ा कर लेती हूँ, कभी मैं जस्ट वॉकिंग कर लेती हूँ। तो अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखना है पढ़ाई के साथ साथ में। ज़रूरी नहीं है कि आप सब लोग यही काम करें जो गाँव में है। मेरे पास उनके कमेंट आते हैं कि हम बाहर नहीं जा सकते, हमें बाहर जाना अलाउड तक भी नहीं है, कहीं मॉर्निंग वॉक करना तो बहुत दूर की बात है। तो आप अपनी छत पे वॉक कर सकते हैं। जो भी आपके पास में इजीली अवेलेबल हैं फैसिलिटीज़, उन सब का यूज़ कर सकते हैं। छोटी से छोटी चीज़ भी आपका माइंड फ्रेश कर सकती है। कभी एक अच्छा खाना बनाना भी आपका माइंड फ्रेश कर सकता है, कभी एक किसी गाने पे थोड़ा सा डांस कर लेना भी आपका माइंड फ्रेश कर सकता है। और यहाँ पे ना हम बच्चे को बस थोड़ा सा सिखा रहे थे कि पहले के टाइम पे कैसे इंक का यूज़ करके और इस तरीके से लिखा जाता था। तो बस वही पुरानी चीज़ें थोड़ा सा याद हो गई। मतलब मेरी, मेरे बचपन में ऐसी चीज़ें नहीं थी, लेकिन जो हम सुनते आए हैं कि पहले कुछ ऐसा होता था, तो बस ये थोड़ा सा बच्चे को हम सिखा रहे थे यहाँ पे। अभी तक तो हो गई सब अच्छी अच्छी बातें, लेकिन अभी जो मैं दो कमेंट रीड करने वाली हूँ उसको सुन के शायद आप सबको बुरा फील हो सकता है। मुझे खुद बहुत बुरा लगा था। किसने लिखा है कि दीदी बहुत दुखी हूँ आज, मेरी ननद को ससुराल में मार दिया गया, केवल चालीस हजार रुपया बाकी था दहेज की वजह से, ना जाने हम लड़कियां कब तक मरते रहेंगे। और एक कमेंट ना इतना बड़ा था, मैं उस पूरे कमेंट को तो नहीं रीड कर सकती, लेकिन उन्होंने लास्ट में जो लाइन लिखी थी ना कि मेरा मन करता है कि मैं अपनी दुनिया ख़त्म कर दूं, मैं अपने आप को ख़त्म कर दूं। मुझे बहुत बुरा लगा कि कैसे हम, हमें पता है हर किसी की लाइफ में ना प्रॉब्लम होती है छोटी बड़ी। लाइफ मतलब प्रॉब्लम्स, और प्रॉब्लम मतलब sometimes you get success, sometimes failure. इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि हम सुसाइड कर लें या ऐसा करने के बारे में सोचें। तो ठीक है ना, आप चाहे कुछ भी हो यार और कुछ भी लाइफ में बनना चाहते हो, किसी भी चीज़ को अपनी लाइफ से ऊपर मत होने दो। चाहे कोई एग्ज़ाम हो, चाहे कोई आपकी लाइफ में कोई पर्सन हो, आपका हस्बैंड हो, कोई भी इंसान क्यों ना हो, आपकी लाइफ से बढ़ के कुछ भी नहीं है। जब तक आपकी लाइफ है तब तक आप स्ट्रगल कर सकते हैं, मेहनत कर सकते हैं। तो जो भी प्रॉब्लम्स आती है ना, बाउंस बैक करिए, उन प्रॉब्लम को सामना करिए। आप लाइफ में ये सोच रहे हैं कि जॉब के आ जाने से आपकी सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएंगी, नहीं, तब कुछ और प्रॉब्लम आपके सामने आएंगी। तो हर कदम पे प्रॉब्लम है, तो ये नहीं है कि प्रॉब्लम से घबरा के और हम ऐसा कुछ थिंकिंग मन में लाएं। तो प्लीज़ दोस्तों, किसी के भी मन में ऐसा ख्याल कभी आए तो एक बारी किसी ऐसे इंसान के बारे में सोच लेना जो आपसे प्यार करता है। आपके ना होने से किसी एक को तो असर पड़ेगा ही, चाहे वो आपके पेरेंट्स क्यों ना हो। तो प्लीज़ उनके बारे में सोचिए और ऐसा कदम लाइफ में कभी मत उठाइएगा। और सुबह उठने से लेके मेरे पास बहुत कमेंट आते हैं कि सुबह हम कोशिश करते हैं, नहीं उठा जाता, बहुत कोशिश कर ली, एक दिन उठे फिर नहीं उठा गया, अलार्म बंद करते हैं वापस हो जाते हैं। तो देखिए, आपको चुनाव करना पड़ेगा कि आपको अभी नींद लेनी है या उठ के इमेजिनेशन करिए कि आप अभी नींद लेंगे, सो जाएंगे तो कुछ टाइम के बाद क्या होगा, क्या आप क्या आप रिलैक्स होके उठ पाएंगे? बिल्कुल भी नहीं उठ पाएंगे। आपको एक टेंशन होगी, मन में चिंता होगी, आपका पूरा दिन फिर खराब हो जाएगा। वहीं पे आप थोड़ा सा कष्ट करके और ये वाला चुनाव कर लेते हैं कि नहीं, चाहे कुछ भी हो मुझे अभी उठना है। उसके थोड़ी देर बाद पता है क्या होगा, आप थोड़ी सी एक्टिविटी करेंगे, थोड़ा सा फ्रेशन अप हो जाएंगे, भगवान जी के नाम लेंगे, नहा धो लेंगे, तो आप खुद को इतना फ्रेशन अप फील करवाएंगे, खुद को इतना प्रोडक्टिव बना लेंगे, इतने सारे काम आप निपटा लेंगे, चाहे वो घर का काम हो, चाहे आपकी पढ़ाई का काम हो, और फिर एक अलग ही एनर्जी पूरा दिन रहेगी। तो देखिए, दो चुनाव है आपके पास। एक चुनाव जो आपको अभी के लिए तो ठीक लग रहा है कि थोड़ा सा और नींद ले लूं, अभी के लिए आप कंफर्ट जोन में जा रहे हो, कोई बात नहीं, लेकिन ये कंफर्ट जोन थोड़ी देर बाद आपके पूरे दिन की मुश्किल बना रहेगा। और एक चुनाव ऐसा जिसमें आप अभी थोड़ा सा कष्ट सहन करके अभी अपने कंफर्ट जोन से बाहर जाके और अपना दिन शुरू कर देंगे तो आपका पूरा दिन बहुत प्रोडक्टिव रहेगा, आप पूरा दिन खुश रहोगे और फिर रात को सोते हुए नींद भी अच्छी आएगी। तो चुनाव आपका है। चुनाव करने में ना थोड़ी सी पीड़ा तो होती है, पीड़ा से गुजरना पड़ेगा, तो आपको ना कष्ट से गुजरना है, उससे मत घबराइए। जो कष्ट से नहीं गुजर सकता वो सुधर नहीं सकता, वो निखर नहीं सकता। आपको सुधरना है, लाइफ अपनी प्रोडक्टिव बनानी है, पूरा दिन एनर्जेटिक रहना है। आप मुझसे पूछते हो ना कि आप कैसे पूरा दिन इतना एनर्जेटिक रहते हो, तो उसका एक यही रीज़न है, वो है डिसिप्लिन। मैंने चुनाव किया है कि मुझे डिसिप्लिन में रहना है। मैंने चुनाव किया है कि मुझे वो आधा एक घंटा का नींद लेके अलार्म बंद करके मुझे वो वाला खुशी नहीं चाहिए, मुझे पूरे दिन की खुशी चाहिए। इसलिए मैंने वो वाला चुनाव किया है और इसलिए मैं पूरा दिन इसी तरीके से एनर्जेटिक और पॉजिटिव रहती हूँ। एक बार आप मेरे कहने से ना सेवन डेज़ का सुबह जल्दी उठने का चैलेंज लेके देखिए। रात को आप जितना भी सोते हैं, थोड़ी थोड़ी नींद कम करके एक हफ्ते में आप अपनी नींद पाँच छः घंटे तक ला सकते हैं। पाँच छः घंटे में रात की पूरी नींद कंप्लीट हो सकती है, मेरी तो पाँच घंटे में हो जाती है। दिन में आप एक नैप ले सकते हैं ट्वेंटी फाइव मिनट से लेके फोर्टी फाइव मिनट तक का, जो मैं जरूर लेती हूँ और जिससे और हमें एनर्जी मिलती है और दिन भर ये मोटिवेशन भी रहता है कि कोई बात नहीं यार, अभी सारे काम निपटा लेते हैं, अभी पढ़ाई कर लेते हैं। दिन में एक फुर्सत का पल मिलेगा जिसमें हम फिर से अपने दिमाग को, अपनी बॉडी को शांत कर पाएंगे, आराम दे पाएंगे। एक बार मेरे कहने से एक हफ्ते का ये चैलेंज आप लेके देखिए, फिर आप देखना एक हफ्ते से दो हफ्ते कैसे हो जाएंगे और एक महीने के बाद तो आपका रूटीन ऐसा बन जाएगा किसी अलार्म क्लॉक की जरूरत आपको नहीं पड़ने वाली है। जिस टाइम पे आप उठते थे खुद आपकी आंखें उस टाइम पे खुल जाएंगी और आप बड़ी आसानी से उठ पाओगे और आपको ये लाइफ बड़ी नॉर्मल और बड़ी अच्छी लगने लगेगी। किसी ने कमेंट किया था कि आप सब ये चीजें ना आसानी से इसलिए कर पाती हैं क्योंकि आपके हस्बैंड का सपोर्ट आपको मिला हुआ है। डियर, जो एक सपोर्ट पेरेंट्स करते हैं ना, ब्लाइंड सपोर्ट, वो कोई भी इंसान आपकी लाइफ में नहीं कर सकता है। जो भी सपोर्ट आपको बाहर से मिलता है, किसी को कम किसी को ज्यादा, वो तभी मिल पाता है जब आप पहले खुद के लिए कोई स्टैंड लेते हो, खुद के लिए कोई प्रायोरिटी सेट करते हो, खुद अपने लाइफ को, अपने रूटीन को इस तरीके से बनाते हो कि सामने वाले के पास ऑप्शन ही नहीं होता। इनफैक्ट वो खुद आपको एनकरेज करेगा जब आपका वो स्ट्रगल देखेगा। स्टार्टिंग से सबकी लाइफ एक जैसी नहीं रहती। मैं बार बार ये बात बोलती हूँ, जो लाइफ आप मेरी अभी देख रहे हैं, सालों से ये लाइफ ऐसी नहीं रही है। बहुत सारे डिमोटिवेशन डिमोटिवेट बहुत बार मैं होती थी, बहुत लाइफ में हर्डल्स आए, लेकिन मैं कभी रुकी नहीं, कभी मैं थकी नहीं, कभी भी मन उदास होता था तो रोना आता है, रो लेते हैं, डिमोटिवेशन फील होता है, कोई बात नहीं, लेकिन मोटिवेशन तो खुद के अंदर से ही आता है। और मोटिवेशन जब ज़्यादा आता है जब आप डिसिप्लिन में रहने लगते हो, फिर आपको किसी चीज़ से घबराहट नहीं होती, किसी चीज़ से डर नहीं लगता। आप लोग जो ये बोलते हो ना कि मैम हम एग्जाम की तैयारी तो कर रहे हैं लेकिन पता नहीं सक्सेस मिलेगी नहीं मिलेगी, अरे क्या हुआ नहीं मिलेगी तो जो ये अभी हाउस वाइफ बन के जो ये एस्पिरेंट वाली लाइफ जीने का मजा है ना, सीरियसली आप याद करोगे इन दिनों को। आप ये तीन चार साल एक बार ही खुद के लिए निकाल के देखिए, लेकिन उसके लिए प्रायोरिटी आपको सेट करनी होगी कि किस काम को कितना टाइम देना है। उसमें आप हफ्ता लीजिए, दस दिन लीजिए, पूरा सुबह से शाम तक का रूटीन अपना लिख लो कि मैं सुबह के पाँच बजे से लेके या चार बजे से लेके और रात के दस ग्यारह बजे तक क्या क्या करती हूँ। एक एक घंटे एक एक मिनट का हिसाब आपके पास होना चाहिए, तब आप अपने लिए टाइम निकाल पाएंगे। और एक बार इस जर्नी को स्टार्ट करके देखिएगा, हर हाउसवाइफ या फिर हर कोई बंदा किसी भी उम्र में पढ़ाई कर सकता है, लेकिन उम्र इतनी भी ना निकल जाए कि हम कब सिक्सटी की एज में आ जाएं और ये पछतावा रह जाए मन में कि काश अपनी उम्र रहते कुछ अपने लिए कर लेते। जो हो चुका पिछली बातों को भूल जाओ। बहुत सारे कमेंट आते हैं कि हमारे साथ ये हुआ वो हुआ, हम पास्ट की बातों को भूल नहीं पा रहे हैं। भूलने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास। या तो पास्ट की बातों का रोना रोते रहो, कोई नहीं आपकी सुनने वाला, कोई सुनेगा तो दो पल में भूल जाएगा, आपको कष्ट होगा, किसी का कुछ नहीं जाने वाला। इससे अच्छा है कि आप एक बार एक्सेप्ट कर लो कि ठीक है मेरे साथ ये हुआ, हो चुका, अभी अभी मैं पास्ट के लिए कुछ नहीं कर पाऊंगी, लेकिन अपने फ्यूचर को बर्बाद नहीं होने दूंगी, अपने फ्यूचर के लिए मैं अभी से सोचना स्टार्ट करूंगी। तो वो स्टेप लेना आप शुरू कर सकते हैं, लेकिन वो तभी लेंगे जब आप अपने पास्ट को भूलेंगे नहीं बल्कि एक्सेप्ट कर लेंगे। पास्ट को भूलना और बुरे पास्ट को भूलना इतना आसान नहीं होता, उसको भूलने के चक्कर में हम उसको और याद करते रहते हैं। तो पास्ट को भूलना नहीं है, उसको एक्सेप्ट कर लेना है और अपनी लाइफ में आगे बढ़ जाना है।
किसी ने पूछा था कि दीदी आप ये सब कैसे कर लेती हैं, इतनी सुबह जल्दी उठकर पढ़ाई करके फिर आपको दिन भर थकान नहीं रहती क्या?
थकान कैसी, जब चुनाव मैंने अपने लिए खुद किया है। अगर किसी और ने मेरे लिए चुनाव किया होता, अगर किसी और ने मेरे ऊपर पढ़ाई थोपी होती तो हो सकता है मुझे थकान हो सकती थी, लेकिन मुझे बिल्कुल भी थकान नहीं होती है, मुझे अच्छा लगता है। और स्पेशली जो ये सिविल सर्वेंट वाली तैयारी है ना, इसमें इतने सारे सब्जेक्ट हैं, हर किसी के बारे में फिर नॉलेज लेना, धीरे धीरे ये क्यूरियोसिटी मन में बनी रहती है कि अभी नेक्स्ट क्या पढ़ने को मिलेगा, क्या जानने को मिलेगा। करंट अफेयर्स डेली के पढ़ने को मिलते हैं कि कब कहाँ पे क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, हमारी जो कंट्री है उसकी इकोनॉमी का क्या चल रहा है, उसमें पॉलिटी में क्या चल रहा है। मुझे बहुत अच्छा लगता है ये सब पढ़ना। पहले स्टार्टिंग में इतना यूज टू नहीं थी, चीज़ें बहुत अलग लगती थी, चीज़ें समझ में भी नहीं आती थी, लेकिन धीरे धीरे जब आप इस प्रोसेस में इन्वॉल्व हो जाते हो, सिर्फ मैं इसी प्रिपरेशन की बात नहीं कर रही, कोई भी एग्जाम जिसकी आप तैयारी करना चाहते हो वो चुनाव आपका खुद का है, तो आपको उसमें डिमोटिवेशन कभी नहीं होगा, थकान कभी नहीं होगी, प्रोवाइडेड
आपने अपने मन को कंट्रोल में कर लिया हो। अगर आपने मन को कंट्रोल में नहीं किया तो मन आपको अपने कंट्रोल में करेगा और मन का तो एक ही काम है, जहाँ पे उसको आराम दिखता है वो उसकी तरफ भागता है, जहाँ पे उसको मेहनत स्ट्रगल दिखेगी वहां से वो पीछे हटने की कोशिश करता है। तो आपको एक ही चीज करनी है, अपने मन को कंट्रोल में करना है, ना कि खुद को अपने मन के हवाले कर देना है।
किसी ने मुझे कमेंट किया था, कमेंट बहुत लंबा चौड़ा है, इसको थोड़ा सा छोटा करने की कोशिश करूंगी, लेकिन पूरी बातें मैं जरूर बताना चाहती हूँ कि अब तक किसी कोई आप रिलेट कर पाओ उससे। जॉइंट फैमिली है इनकी, पंद्रह लोग रहते हैं इनकी फैमिली में। जेठानी कोई काम नहीं कराती है, ये बोलती रहती है कि उनकी तबीयत खराब है, वो बैठी रहती है। सास है, ननंद के, ननंद और ननंद के तीन बच्चे भी कई बारी कई दफा आधिकारिक यहीं पे रहते हैं, अधिकतर यहीं पे रहते हैं, तो उनका काम भी उनको रहता है। तो सारा घर का काम निपटा के जब ये बैठने के लिए जाती हैं तो तीनों मिलकर सास जेठानी ननंद बैठ के जली कटी बातें करती हैं। बोलती हैं इसके माँ नहीं है ना, इसलिए इसको फैमिली में रहना नहीं आता, अभी दो बच्चों के बाद ये पढ़ाई करेगी। कभी कभी तो मन करता है इनका कि घर छोड़ के पापा के घर चले जाऊं, लेकिन फिर सोचती हूँ कि बचपन से मेरी माँ नहीं थी, अब पापा को बताऊंगी और पापा के घर जाऊंगी तो पापा को बुरा लगेगा, वो परेशान होंगे, तो प्लीज दीदी क्या करूं मुझे समझ में नहीं आता। और इनके हस्बैंड उनको सपोर्ट करते हैं, ये बात अच्छी है, लेकिन वो हस्बैंड जो है वो कोई बातें सुन नहीं सकते अपनी मदर सिस्टर भाभी के खिलाफ में। तो डियर मैं आपको एक चीज बोलना चाहती हूँ, ये लोग जो है ना आपका फायदा उठा रहे हैं। जो भी आपकी ये जेठानी है, आपको पता है कि वो ऐसे बैठी रहती है, तो क्या सामने वालों की आंखें नहीं है क्या? क्या बाकी घर के मेंबर को दिखाई नहीं देता ये चीजें? अगर किसी की तबीयत खराब है तो वो क्या जली कटी बातें करने के लिए ही बैठी हुई है वहां पे? तो आप अपना थोड़ा सा स्टेप लें, थोड़े से हार्ड स्टेप लें। ये मत सोचें कि दूसरा आपको बुरे बोलेंगे, सोचेंगे कि ये बहू कितनी बुरी है। बुराई तो वो आपकी वैसे भी कर रहे हैं, जली कटी बातें आपको वैसे भी सुनने को मिल रही हैं। आप ऐसे लोगों से दूरी बना के रख लो। जितना काम जितना काम आपके इतने हिस्से का है वो काम करो। ननंद आपके घर पे कभी कभी आती है, उसको प्यार दो, रिस्पेक्ट दो। ज्यादातर आती है तो उसको फिर भी प्यार और रिस्पेक्ट दो, लेकिन ये नहीं कि उसको बैठे को खाना आप ही देती रहें, है ना। वो भी औरत है, वो भी काम कर सकती है, आप भी एक औरत है, आपको भी अपने काम होते हैं। और कोई अगर आपके साथ बुरा कर रहा है ना, बराबर की हिस्सेदारी भागीदारी आपकी है, क्योंकि आपने उन लोगों को इतना मौका दिया कि वो आपके साथ इतना बुरा कर पाए। ठीक है, अपने लिए स्टेप लेना स्टार्ट करो, अपने लिए स्टैंड लेना स्टार्ट करो, और दूसरों का ये मत सोचो कि दूसरे आपकी अच्छाई करते रहे, नहीं, बुराई को एक्सेप्ट करना स्टार्ट करो, लेकिन अपनी किसी भी चीज के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है आपको।